Okay, last class में कहां तक किए थे? 17 तक हमने कर लिए थे, ठीक है। 17 के बाद कौन सा नहीं हुआ है वो बताओ। 18 हो गया होगा। 18 तो आसान था, हाँ नहीं हुआ। चलो पहले 18 से ही शुरू करते हैं। हम्म, डाउट आगे के क्वेश्चन में पीछे वाले में? ठीक है, पहले 18 वाला देख लेते हैं। ये उसी क्रम में है जो हमने छोड़ा था 17, तो 18 वाला क्वेश्चन है। क्या बोला है? The number of numbers between 74 and 25556 divisible by 5 is. ऐसे नंबर्स जो इनके बीच में फॉल करते हो और डिविजिबल किससे है? 5 से। सबसे पहले बेटा 5 का डिविजिबिलिटी टेस्ट क्या होता है? नंबर किससे शुरू होना चाहिए, एंड होना चाहिए, सॉरी 5 से या 0 से, है ना। तो आपको पता है इसके बीच में पहला नंबर कौन सा आएगा? 75। 74 के बाद पहला नंबर आएगा 75, that will be divisible by 5। तो सबसे पहले वही लिख लेते हैं हम, क्वेश्चन 18, हाँ वही लिख रहे हैं। 75 से ये सीरीज स्टार्ट होगी, राइट? 75 से स्टार्ट होगी, लेकिन एंड कहां पे होगी वो देखो। हमें किसके बीच का लिखना है? इस नंबर से पहले का नंबर लिखना है। तो इस नंबर से पहले क्या आएगा? 25555, मतलब 2 और 4 टाइम्स 5। ये नंबर पे ये सीरीज क्या होगी? एंड होगी, 2 और 4 टाइम्स 5। तो ये आपको रेंज मिल गई। ये क्या है बेटा? ए, और ये क्या है? एल। लास्ट टर्म है बेटा ये, इसके अलावा कोई टर्म नहीं हो सकती क्योंकि हमें रेस्ट्रिक्शन दे दी, रेस्ट्रिक्शन दे दी ना। तो अब हमें बोल रहा है कि इसका क्या निकालना है, आपको पूछा क्या है वो भी देखो क्वेश्चन में, नंबर ऑफ नंबर्स, एन की वैल्यू निकालनी है। क्या निकालनी है? एन की वैल्यू। अब हमें ए एन पता है, ए पता है, अब एल नहीं लेंगे क्योंकि हमें सम ऑफ टर्म्स नहीं करना, तो उसको क्या मानेंगे? ए एन मान लेंगे, ठीक है। तो एल तब लेते जब हम सम ऑफ टर्म्स कर रहे हैं, लेकिन हम इसको एल नहीं लेके क्या ले लेंगे? A N. ए पता है, ए एन पता है, डी पता है बेटा 5, क्योंकि पांच पांच से ही तो बढ़ेगा ना आगे, तो डी की वैल्यू भी पता है। ए की वैल्यू हो गई 75, ए एन की वैल्यू है आपकी 25555। देन आफ्टर हमारे डी की वैल्यू कितनी है? 5। And you need to find what? N की वैल्यू। तो एन की वैल्यू फाइंड करने के लिए आपको डायरेक्टली फॉर्मूला में पुट करना रहेगा। A N is equal to A plus N minus one into D. A N कितना दिया बेटा? 25555। ए की वैल्यू कितनी है? 75 plus N minus one into फाइव। इस सेवेंटी फाइव को उधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर सकते हो पहले या फिर बाद में भी कर सकते हो, कोई आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसको पहले रहने दो इधर ही। Seventy five plus five n minus five, ये कितना हो जाएगा? सेवेंटी। सेवेंटी को उधर ले जाके सब्ट्रैक्ट कर दो, इसमें से क्या आएगा? ये किसकी वैल्यू है? फाइव एन की। तो एन के लिए क्या करो, फाइव से अब डिवाइड कर दो, फाइव जीरो। आप देखते हैं आंसर कौन सा है हमारा, five zero nine seven B. Clear है? बस डायरेक्ट नहीं दिया, इनडायरेक्ट मैनर में क्वेश्चन पूछा था, बाकी सॉल्यूशन बिल्कुल सिंपल था। अब आते हैं नाइनटीन्थ में डाउट है, ठीक है। प्रीवियस में कौन से में डाउट है पहले वो बताओ, एट्थ और टेंथ में, चलो वो बाद में देख लेते। सेवन में भी ठीक है, तो सेवन एट और नाइन, सॉरी सेवन एट और टेन उनको भी देखेंगे, पहले नाइनटीन वाला देख लेते हैं। P term of AP is this. P term है मतलब nth term को कैसे लिखते हैं? A plus n minus one into D. P term को कैसे लिखेंगे? A plus P minus one into D. वो टर्म आपको दे रखी है ये। The sum of the first n terms of the AP, तो पहली एन टर्म्स का सम कितना होगा? एन टर्म्स का सम कितना होता है बेटा? एन टर्म्स का सम कितना होता है? N by two, two A plus n minus one into D. But हमें दे कौन सी टर्म रखी है? पीथ। एंथ टर्म कैसे निकालें? इसमें हमें क्या पूछा है? The sum of the first n terms of the AP पूछा है, और दे कौन सी टर्म रखी है? P term. ऐसा एक क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं। एम टर्म दे रखी थी एन, उसी में डाउट है इसलिए ये वाला भी नहीं हुआ। वो था ना, एमथ टर्म दे रखी थी एन, एंथ टर्म दे रखी थी एम, और आर्थ टर्म आपसे पूछी थी, तो हमने एम और एन की उससे वैल्यूज निकाली थी कुछ, और फिर उसको पुट करके हमारा आंसर आया था। यहाँ पे एक ही चीज दी है बस खाली, the pth term of an AP is three P minus one upon six और the sum of the first n terms of the AP is, पहली एन टर्म्स का सम क्या होगा? तो पहली एन टर्म्स का सम निकालने के लिए हमें पहले तो ये चाहिए ए की वैल्यू, एन की वैल्यू, एन तो एन ही रहेगा, और डी की वैल्यू। अब हमें वो डी और इनकी वैल्यू, ऐसे हमें क्या करना है, पी टर्म दे रखी है, जब nth term देती है तो हम n की वैल्यू वन टू थ्री पुट करके क्या निकाल सकते हैं, उसकी वैल्यू सीरीज की। इसमें पहले वन पुट करेंगे, वन पुट करने से हमें जो भी वैल्यू मिलेगी that will be ए। फिर हम इसमें टू पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगी वैल्यू, सेकेंड वाली। दोनों के डिफरेंस से हमें क्या मिलेगा, डी मिल जाएगा। फिर हम nth term, sum of n terms निकाल सकते हैं इजीली, ठीक है। तो वैसे होगा, आप करें एक बार ट्राई करते हैं। सबसे पहले क्या है, three P minus one upon six, यही है, दिस इज गिवन, ये पी एट टर्म है। अब इसमें हमें सबसे पहले फर्स्ट टर्म निकालनी है। ए इज इक्वल टू क्या होगा, three minus one upon six, तो क्या आएगा, two upon six, that is, अच्छा हाँ वो डिफरेंस निकालने में दिक्कत आएगी, रहने दो इसको ऐसे ही, टू अपॉन सिक्स। अब दूसरी टर्म निकालते A one, five upon six. अब डी निकाल लो, five upon six minus two upon six. अब इसको कर लेते हैं वन अपॉन थ्री। अब हमारे पास दोनों वैल्यूज आ चुकी है, ए भी आ चुका है और डी भी आ चुका है। फॉर्मूला हमारे पास में है, उसमें पुट करके हम निकाल सकते हैं। A N is equal to A plus N minus one into D. A की वैल्यू कितनी है, एन माइनस डी की वैल्यू कितनी है, सॉरी एस एन निकालना था, सॉरी ये तो ए एन का फॉर्मूला है, एस एन निकालना है ना। S N is equal to N upon two, two A plus N minus one into D, N by two, two into one upon three plus LCM कितना आएगा, six, four plus three N minus three, N by two, one plus three N upon six. इसी फॉर्म में है क्या, ट्वेल्व, इस फॉर्म में आंसर, आंसर इस फॉर्म में है क्या, तो फिर ये फाइनल आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी है, एक बार नोट कर लो फिर देख लेते हैं। जिस फॉर्म में क्वेश्चन में पूछा है उसी फॉर्म में आंसर देना है आपको।
डन, आंसर देख लीजिए, आंसर बी वाला है, एन बाई ट्वेल्व हो गया और थ्री एन प्लस वन, तो ये आपका option B is the correct answer of this question. Clear है? अच्छा, अगले का आंसर बता रहे हो, मैंने सोचा 55 कहां से आ गया, 20, ये तो एक ही टर्म पूछी है तो कैसे करेंगे, प्लस करके डिवाइड बाय 2। क्या करने लग गया ये? अच्छा, ये तो बिल्कुल आसान था, इसको, अ, ऐड करेंगे तो कितना आएगा 110 और उसको डिवाइड करेंगे 2 से तो 55। 4 अरिथमेटिक मींस, 4 अरिथमेटिक मींस है। देखो सबसे पहले ए की वैल्यू दे रखी है और ये कितनी टर्म चाहिए इसके बीच में, 4, तो ये कौन सी टर्म है, 6 टर्म, तो वो आएगा ए प्लस फाइव डी की वैल्यू 23, तो उससे हम डी निकाल लेंगे और फिर उसके बाद हम सारे टर्म्स को निकाल सकते हैं बीच की। आसान है ये तो हो जाएगा। 3 पूछे, 4 पूछे, 10 पूछे, हमें मतलब नहीं है, हमें बस फर्स्ट टर्म से ए मान लेना है और लास्ट टर्म से क्या निकालना है, डी निकालना है, और फिर उसके बाद बीच की जितनी भी टर्म्स है वो लिखते जाओ। पहली टर्म क्या आएगी, ए प्लस डी, दूसरी टर्म क्या आएगी, ए प्लस टू डी, इस तरह से चौथी टर्म तक आप लिख दोगे। फिर है 22, first term of AP is 14 and sum of the five, first 5 terms and first 10 terms are equal in magnitude but opposite in sign. कर लिया सबने? नहीं किया, देखते हैं। The third term of the AP is, first term AP की कहां से स्टार्ट हो रही है, 14 से। फर्स्ट टर्म एपी की क्या है, 14, और ये कह रहा है शुरू की 5 टर्म का और शुरू की 10 टर्म का जो सम है वो सेम है, लेकिन बस उसके साइन क्या है, ऑपोजिट है। साइन क्या है, ऑपोजिट है, बाकी वो बिल्कुल सेम है। तो उस एपी की थर्ड टर्म क्या होगी, एस फाइव और एस टेन हमें बोला है बराबर है, तो वही चीज हमें लेके चलना है।
S five is equal to S ten, पर ये बोला है ऑपोजिट इन साइन, ऑपोजिट है इसका मतलब एक साइड में किधर भी माइनस पुट कर दो, इधर या उधर, ठीक है। अब हमें इनको निकालना आता है, ये एस फाइव कैसे निकलेगा, एन बाई टू उसी से, पर एन की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव, तो हम फॉर्मूला एक साइड लिख लेते हैं, उसी से करने की कोशिश करेंगे। N by two, two A plus N minus one into D, A की वैल्यू कितनी दे रखी है, फोर्टीन दे रखी है हमें, ठीक है। फॉर्मूला में पुट करेंगे, एस फाइव लिखेंगे सबसे पहले, five upon two twenty eight plus four D, ठीक है। उसके बाद equal to minus ten upon two कितना हो जाएगा, five, twenty eight plus nine D, ये माइनस है इसके बाहर। अब इसको ओपन कर देते हैं, ओपन करके सॉल्व कर लेते हैं। इसको ओपन करेंगे या फिर एक काम कर सकते हो, इस टू को इधर ले जाओ, इसका टू का काम हटाओ, इस टू को उधर ले जाओ तो माइनस टेन हो जाएगा। बाकी फिर देखते हैं इसका क्या कर सकते हैं, या फिर फाइव फाइव पहले कैंसिल कर दो, ये भी और इजी है। इस टू को उधर ले जाएंगे खाली, twenty eight plus four D is equal to minus two, twenty eight plus nine D. अब कर लो इस माइनस टू से मल्टीप्लाई, माइनस का फिफ्टी सिक्स माइनस का एटीन डी, डी वाली टर्म्स को एक साइड ले लो और इनको अलग ले लो, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू डी और ये is equal to minus का eighty four, D is equal to क्या हो जाएगा, पूरा सिंप्लीफाई नहीं होगा, डिवाइड नहीं हो रहा, तो इलेवन और फोर्टी टू, तो डी की वैल्यू आ गई माइनस फोर्टी टू और इलेवन। क्वेश्चन में क्या पूछा है आपको, सम ऑफ फर्स्ट टर्म बताना है। नहीं नहीं, एक्चुअल में वापस देखते हैं, the third term, sorry third term बतानी है, तो ए थ्री बताना है, तो A three is equal to A plus two D, तो ए की वैल्यू हमारी कितनी है fourteen, two into minus forty two upon eleven, eleven LCM पहले ही ले लेते हैं ना, एक साथ भी हो सकता है दोनों काम। ये इलेवन फोर्टीन से मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा, हाँ तो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करके भी बात तो वही आएगी, वन फिफ्टी फोर और ये आ जाएगा माइनस का एट्टी फोर, तो ये subtract six, six upon eleven, four sorry six four by eleven, या तो ये आंसर होगा या ये होगा, कौन सा वाला है, मिक्स्ड में दिया होगा, क्योंकि ये रूल होता है, it is a standard rule कि जब भी आपको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मिले तो किसमें कन्वर्ट कर दो, मिक्स्ड में। तो ज्यादातर आपको ऑप्शन किसमें मिलेंगे, मिक्स्ड फ्रैक्शन में ही मिलने के चांसेस रहेंगे। तो आपका ये आंसर क्या हो जाएगा इसका, ए वाला, सिक्स फोर अपॉन इलेवन। क्लियर है, अब समझ में आ गया।
The sum of a certain number of terms of an AP series is 52। कुछ टर्म्स दे रखी है और बोला इनका सम कितना है, 52 है। The number of terms is, ये तो बहुत आसान है, एस एन दे रखा है और एन की वैल्यू पूछ रहा है, और ए पता है आपको कितना है, माइनस एट, डी कितना है, प्लस का टू या माइनस का टू, प्लस का टू, प्लस का टू। तो ए की वैल्यू माइनस एट, डी की वैल्यू टू और एस एन की वैल्यू 52, तो हमें एन की वैल्यू इससे निकालनी है और वो इक्वेशन बन के आएगा। कल भी किया था ऐसा क्वेश्चन, हो जाएगा, ठीक है। The first and the last term of AP are minus four and one forty six. First term दे दी और लास्ट टर्म दे दी। The sum of the term is 7171 और द नंबर ऑफ टर्म्स, इससे आसान तो कुछ नहीं हो सकता बेटा। डायरेक्टली ए दे दिया, एल दे दिया और एस एन दे दिया और एन बाई टू में एन निकालना है बस आपको, इजीली हो जाएगा। ये भी आसान सा क्वेश्चन है, फॉर्मूला बेस्ड। कौन सा फॉर्मूला लगेगा, N by two A plus L वाला, और इधर आपको एस एन की वैल्यू भी दे रखी है, सारी वैल्यूज पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा। Sum of the series to 17 terms, इस सीरीज को 17 टर्म्स तक जोड़ना है, तो क्या लेंगे, एस सेवनटीन, एस सेवनटीन ही लेना है, तो 17 लेने के लिए ए की वैल्यू कितनी रखूं, थ्री एंड हाफ, 3.5 लेके कर सकते हो, और फिर 3.5 और 7 है तो डिफरेंस भी कितना हुआ, 3.5, तो ये 3.5, 3.5 दो वैल्यू हो गई, उनको रखो और आंसर निकालो। और एन की वैल्यू कितनी लेनी है, 17, और फॉर्मूला कौन सा लगेगा, S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D. Limited formulas are there, उन्हीं फॉर्मूला से आपको बस थोड़ा सा इधर उधर करके आंसर निकालना है और ये आसानी से आप कंप्लीट कर सकते हो। अब बताओ डाउट कौन से थे, 7, 8 और 10, ठीक है, यही है, नहीं, हाँ दिख गई। क्या हुआ, इसमें कोई डाउट है? कैसे? ऑप्शंस को पुट करके, हाँ ऑप्शन से भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है वो। आजकल क्या मैथ्स वैथ्स कर नहीं रहे, क्यों? क्या पढ़ने का मन कर रहा है फिर?
अच्छा लॉ, हाँ, I can understand eco law. Question number seven, seven ही ना। सबसे पहले देखो, देखो मैं बताता हूं, नहीं नहीं ऑप्शन नहीं पुट करना है, जो चीज नहीं समझ में है वो समझो। देखो हमें ये तीन टर्म्स दे रखी है बेटा और बोला है एक्स की वैल्यू फाइंड करो। We know it very well कि डी सेम ही रहता है हमेशा, डी चेंज नहीं होता। तो if you subtract any two terms of the arithmetic progression you will get the same number. तो if we subtract this from this तो भी वही आएगा और इसको इसमें से करेंगे तो भी वही आएगा। तो हमने पहले इसको इसमें से करा, फिर इसको इसमें से, और उनको इक्वल रख दिया क्योंकि वो हमारा क्या है, डी है, that is the common difference. और उसको जब सॉल्व करेंगे प्रॉपरली तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्लियर है? नहीं नहीं, सब्ट्रैक्शन इज इंपॉर्टेंट, सब्ट्रैक्ट किए बिना तो कैसे आएगा, सब्ट्रैक्ट किए बिना तो आ ही नहीं सकता। तो subtraction is important, you need to subtract this from this and then this from this, और दोनों को इक्वेट करना है बस, इक्वल रख के, और फिर आपकी इक्वेशन बन जाएगी। एक्स वाली टर्म्स एक साइड, नंबर्स एक साइड और एक्स की वैल्यू आ जाएगी। हाँ पढ़ ले, मैं जल्दी पढ़ लेता हूँ। I have a good reading speed, at a glance I can read more than enough. Yes, you have written so nicely and thank you for the things you are telling me. ठीक है, सेवेंथ वाला। Now eighth one, mth term of AP and n term दिए, आर्थ टर्म निकालनी है। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है लेकिन बहुत आसान है क्वेश्चन। शुरू के स्टेप्स बताऊंगा, बाकी आप समझ जाओगे। देखना, पहली चीज mth term कैसे लिखेंगे। हमारे पास फॉर्मूला किसका है बेटा, nth term का, वो पहले लिख लेते हैं। A n is equal to A plus N minus one into D, ये हमारे पास में है। ये nth term है, इसको क्या बोल रहा है, ये कितना दिया है, m दिया है, तो इसको किसके बराबर रख दो, m के बराबर। इन्होंने बोला है क्वेश्चन में nth term of AP is equal to m, और mth term को क्या बोला है, n के बराबर। तो अब mth term कैसे निकालूं, जहां n है उसकी जगह m रख दो, a plus m minus one into d is equal to n। ये दो इक्वेशन बन गई बेटा मेरे पास। हम इक्वेशन वाले चैप्टर में एलिमिनेशन मेथड पढ़ के आए हैं, इससे हम d की वैल्यू निकालेंगे तो क्या कर दो, सब्ट्रैक्ट कर दो। ए से ए कैंसिल हो जाएगा, इधर क्या आएगा m माइनस एन, यहाँ पे क्या आएगा n minus m minus m plus one into d. Sign क्यों चेंज हुआ? क्योंकि माइनस थे। वन से वन कैंसिल, ये आएगा n minus m into d is equal to m minus n. तो d is equal to क्या होगा m minus n upon n minus m. Cut नहीं सकते तो साइन चेंज करेंगे, माइनस कॉमन ले लो तो ये क्या आएगा माइनस वन। तो अब d की वैल्यू क्या आ गई, माइनस वन आ गई। नाउ हमें आर्थ टर्म निकालनी है, तो आर्थ टर्म में क्या रखेंगे, आर रख देंगे, बस आर रख देंगे। लेकिन ए कहां से लाएं, तो अब ए निकालो। ए निकालने के लिए किसी भी इक्वेशन में d की वैल्यू रख दो तो ए भी आ जाएगा, पर वो ए पूरा नहीं आएगा, किसकी टर्म्स में आएगा, m और n की टर्म्स में। तो ए निकालेंगे और फिर उसको r में पुट कर देंगे, अब आ जाएगा, कर लोगे। अब वैसे तो सॉल्यूशन तो कल भी करवाया था, बस कंफ्यूजन जो था मेरे हिसाब से अब दूर हो गया। डन। अब टेंथ वाले में the nth term of the series whose sum of n terms is 5n square plus 2n। मैंने बताए थे इसके दो तरीके हैं, there are two ways to do the question. पहला है कि आप क्या करो, nth term ये दे रखी है तो पहले शुरू की दो टर्म निकाल लो, a निकाल लो, फिर उससे d निकाल लो और फिर उसको फॉर्मूले में पुट करके आंसर निकाल लो, तो भी आंसर वही आएगा। लेकिन दूसरा तरीका मैंने क्या बताया था, n, n टर्म्स का सम दे रखा है, n माइनस वन टर्म्स का सम निकाल लो, दोनों का डिफरेंस जो आएगा वो nth टर्म आएगी। कैसे, देखो एक बार, मैंने कल भी वही चीज एक्सप्लेन की थी, वापस से वही चीज एक्सप्लेन करता हूं। आज सीरीज थोड़ी दूसरी ले लेते हैं, सीरीज अलग ले लेते हैं। जैसे कि सीरीज आपने ले ली टू, फिर फाइव, फिर एट, फिर इलेवन, ये मैंने सीरीज ले ली। अब मुझे चार टर्म्स मिली है बेटा इस सीरीज में, मुझे बोल रहा है इन चारों का सम मुझे दिया हुआ है और मुझे पूछ रहा है nth टर्म क्या होगी वो बताओ। अभी मुझे मान लो ये पता नहीं है, ये तो मैंने लिख दिया पर मुझे पता नहीं है और पूछ रहा है, सॉरी ये टर्म पूछ रहा है कि ये क्या है, पर सम दे रखा है, सम कितना होगा इसका, 11 प्लस 8 19, 19 प्लस 7 26, 26। तो एन टर्म्स का सम कितना है 26, ये मुझे पता है। अब देखो मुझे पूछ रहा है कि ये टर्म बताओ लास्ट वाली, मान लो कि मुझे ये टर्म बताई नहीं गई है, मुझे पूछ रहा है कि ये टर्म क्या होगी, तो मैं क्या करूं, इन तीनों का सम निकालूं, और उसमें से सब्ट्रैक्ट करूं तो मुझे लास्ट वाली टर्म मिलेगी कि नहीं मिलेगी? मिल जाएगी ना। इन तीनों का सम कितना है? 15। 15 को 26 में से माइनस करेंगे तो what you get? Last term, nth term मिल जाएगी। तो सेम वही लॉजिक क्वेश्चन में अप्लाई करना है। एन टर्म्स का सम दे रखा है, एन माइनस वन का निकालो, दोनों को सब्ट्रैक्ट करो, you will get your nth term, nth term मिल जाएगी उससे। क्लियर है? तो इनको सम करके सारों को। अब देखो दूसरा तरीका जो था वो वाला कर लेते हैं आज। दूसरा तरीका हमने कल नहीं किया था तो वो आज कर लेते हैं। एस एन मुझे ये दे रखा है, ठीक है, एस एन मुझे ये दे रखा है और मुझे बोल रहा है कि आपको बताना है एंथ टर्म इसकी क्या होगी, ठीक है। तो अब मुझे एक और तरीका पता है इसका कि दूसरे तरीके एस एन माइनस वन निकाला, दोनों को डिफरेंस किया, लेकिन अगर उससे भी नहीं करना है तो आप फिर दूसरा तरीका क्या ले सकते हो, एस वन निकाल लो, एस टू निकाल लो, ए निकाल लो, डी निकाल लो, पर वो लेंदी प्रोसेस जाएगा, उसको नहीं करे तो ज्यादा बेटर है। हम एन माइनस वन ही निकाले तो ज्यादा है सही। एन माइनस वन यही लिखेंगे, इसको सॉल्व कर लो, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, एंथ टर्म आपको मिल जाएगी, इन दोनों का डिफरेंस कर दो तो क्या आएगा, five n square plus two n minus five n square plus ten n minus five minus two n plus two, two n से two n, five n square से फाइव एन, ये क्या है टेन एन और ये क्या आएगा माइनस थ्री, तो ये आपकी क्या आ गई, एंथ टर्म आ गई। ये शॉर्टेस्ट मेथड है, अगर लॉन्ग मेथड से जाओगे ए और डी के अकॉर्डिंग तो वो बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा, इतना लंबा कोई सेंस नहीं निकलेगा, तो इसी मेथड से कर लो तो ज्यादा बेटर है। क्या बोला? <laughs> डन।
डन। तो देखो ये आपका arithmetic progression का जो टॉपिक था वो तो खत्म हो गया है। अब इसमें बचा है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन। अब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन हमें नेक्स्ट क्लास में ही शुरू करेंगे तो ज्यादा बेटर है, क्योंकि ये कॉम्प्लिकेटेड थोड़ा सा इससे ज्यादा है। arithmetic progression थोड़ा सा एक लेवल अप जाएगा, ऐसा बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं है, लेकिन arithmetic progression और ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में अगर डिफिकल्टी लेवल देखें तो ज्योमेट्रिक का ज्यादा होता है। नहीं, बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत ज्यादा नहीं है कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, थोड़ा सा।